हेलो स्टूडेंट, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आगामी परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए GS Pointer वाइज ये आपकी सीरीज चलाई जा रही है। इस सीरीज के अंतर्गत आपको सभी सब्जेक्ट जिसमें आते हैं भारतीय इतिहास, भारतीय राज्य व्यवस्था एवं शासन, सामान्य भूगोल, सामान्य विज्ञान, आर्थिक और सामाजिक विकास, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से संबंधित सभी टॉपिक का एक बिंदुवार संकलन है। इसमें तथ्यात्मक तौर पर आपको सभी चीज़ों का रिवाइज कराया जाएगा। यह रिवीजन प्रत्येक एग्जाम को ध्यान में रखकर शुरू की गई है, चाहे वह UPSC का एग्जाम हो, चाहे MPPSC का हो, चाहे UPPSC का हो, चाहे UP RO ARO का एग्जाम हो, और भी अदर स्टेट PCS के जितने भी एग्जाम हैं उसमें जितने भी एग्जाम हैं सभी के लिए ये श्रृंखला महत्वपूर्ण होने वाली है। इसके अंतर्गत अभी तक हमने इसके चार मतलब कि दो क्लास को कंप्लीट कर लिया है। दो क्लास को कंप्लीट किया है जिसमें भारतीय इतिहास के अंतर्गत हमारी पहली क्लास जो थी वह हमने एंशिएंट history को कवर किया। एंशिएंट history का जो हमारा लेक्चर है वह ज़्यादा ही बड़ा नहीं है, जिसमें आपकी पूरी एंशिएंट कवर हो गई है। वह एक घंटे पचास मिनट के आसपास का वो आपका लेक्चर है, एक घंटे पचास मिनट का है। वो जो मेडाइवल history का है वह एक घंटे बीस मिनट का आपका लेक्चर है। तो आप ये जो लेक्चर है एंशिएंट history, आप एक घंटे पचास मिनट में पूरी एंशिएंट history को कवर कर लेंगे। मेडाइवल history को भी आप एक घंटे बीस मिनट में पूरा अच्छे तरीके से कवर कर लेंगे। और इसी वीडियो को अगर आप एक बार देख लेते हैं फिर एक बार और देखते हैं तो आपको काफ़ी सारी चीज़ें आपकी कवर अप होती हुई दिखाई देंगी, जो कि आपके एग्जाम में काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। आज का जो हमारा टॉपिक है वह है, आता है Modern India, मतलब कि आज जो इसका जो तीसरा फेज आता है history का, Modern India. Modern India के संदर्भ में पढ़ेंगे कि इसके अंतर्गत कौन-कौन से टॉपिक आते हैं और कौन-कौन से टॉपिक का इसमें विस्तृत में एनालिसिस दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं, इसके टॉपिक को जान लेते हैं, जिसमें आता है आधुनिक भारत का इतिहास, जिसमें पहला नंबर पर जो टॉपिक है जिसकी डिटेल मिलेगी आपको यूरोपीय कंपनियों का आगमन, फिर आता है ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब, क्षेत्रीय राज्य जिसमें पंजाब और मैसूर, गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय, ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभाव। यह जो GS Pointer है ये सभी जैसे आपका जो ghatnachakra का पुनरावलोकन आता है वह प्रत्येक सब्जेक्ट का अलग-अलग आता है, और प्रत्येक सब्जेक्ट जब अलग-अलग आता है तो एग्जाम आ जाता है। जैसे अभी एग्जाम है, अगर आप कोई ghatnachakra का पुनरावलोकन स्टार्ट कर रहे हैं तो उसको कवर करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। तो उसको करने के लिए उससे अच्छा है कि आप ये GS Pointer वाइज है तो इसको रिवीजन के तौर पे आप जल्दी इसको पढ़ सकते हो, और लेक्चर वाइज है तो आप इसको बार-बार देखेंगे जब आपने कुछ अपना कर रहे हो या फिर पढ़ लिया है या फिर बैठे हुए हैं तो आप बैठ के आराम से सुन सकते हैं। तो इस तरीके से आपका रिवीजन भी हो जाएगा, कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें रिवाइज हो जाएंगी।
अब आता है कि पत्र पत्रिकाएं, पुस्तकों, उनके लेखन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, अन्य जन आंदोलन, आधुनिक भारत में शिक्षा का विकास, आधुनिक भारत में प्रेस का विकास, सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन, कांग्रेस से पूर्व स्थापित राजनीतिक संस्थाएं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, कांग्रेस में गरम दल और नरम दल, भारत में क्रांतिकारी आंदोलन, भारत से बाहर क्रांतिकारी गतिविधियां, बंगाल विभाजन और स्वदेशी आंदोलन, कांग्रेस बनारस कलकत्ता सूरत अधिवेशन, मुस्लिम लीग का गठन उन्नीस सौ छह, मार्ले मिंटो सुधार, दिल्ली दरबार और राजधानी परिवर्तन, कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन। फिर आता है होम रूल लीग, गांधी और उनके प्रारंभिक आंदोलन, किसान आंदोलन, किसान सभा, ट्रेड यूनियन, साम्यवादी दल, रॉलेट एक्ट और जलियांवाला हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, स्वराज पार्टी का गठन। फिर आता है साइमन कमीशन, इसके बाद ला कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन, पूर्ण स्वराज प्राप्ति, विनय विज्ञान आंदोलन, गांधी इरविन समझौता, कांग्रेस का कराची अधिवेशन, गोलमेज सम्मेलन, सांप्रदायिक पंचाट, कांग्रेस समाजवादी पार्टी। इसके बाद आता है प्रांतीय चुनाव और मंत्रिमंडल का गठन, कांग्रेस का त्रिपुरी संकट, देसी रियासत, द्वितीय विश्व युद्ध, पाकिस्तान की मांग, व्यक्तिगत सत्याग्रह, क्रिप्स मिशन, भारत छोड़ो आंदोलन। फिर सत्तावन नंबर का टॉपिक आपका आएगा सुभाष चंद्र बोस और आज़ाद हिंद फौज, कैबिनेट मिशन योजना, संविधान सभा, अंतरिम सरकार का गठन, भारत का विभाजन, भारत का संवैधानिक विकास और आधुनिक भारत का इतिहास। तो ये सभी मेजर टॉपिक है। इन मेजर टॉपिक के अंतर्गत हमें श्रृंखला को कवर करेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं हमारा पहला टॉपिक। पहला आता है इसके अंतर्गत कि यूरोपीय कंपनियों का आगमन, जिसमें इसके अंतर्गत हम शुरू करते हैं प्रत्येक को एक एक करके कि नीला जल योजना या ब्लू वाटर पॉलिसी संबंधित है। किससे संबंधित है? दालमीड़ा से। वास्को डी गामा कालीकट पर तट पहुंचा, ये कब पहुंचा? यह पहुंचा हुआ था आपका चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में था कब? Francisco da Almeida. Vasco da Gama का कालीकट में स्वागत किया था, किसने किया हुआ था? जमोरिन ने। फिर आता है समुद्री यात्री और देश के बारे में है, जिसमें वास्को डी गामा पुर्तगाल से संबंधित है, क्रिस्टोफर कोलंबस स्पेन से, कैप्टन कुक जो है वह ग्रेट ब्रिटेन से और तस्मान हॉलैंड से। अब आता है कि भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कौन था? अल्बुकर्क। पुर्तगालियों ने भारत में प्रथम दुर्ग का निर्माण किया था, कहाँ किया था? कोचीन में। फिर आता है मध्यकाल में सर्वप्रथम भारत से व्यापार संबंध स्थापित करने वाले कौन थे? पुर्तगाली। भारत में प्रथम सामुद्रिक व्यापारिक केंद्र किसने स्थापित किया? पुर्तगालियों ने। बंगाल की बांदेल, चिनसूरा, हुगली, श्रीरामपुर फैक्ट्रियों में से जो डचों द्वारा स्थापित की गई थी उसमें हुगली और चिनसूरा आती है। अब आता है कि पांडिचेरी के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। इसके संदर्भ में आता है कि पांडिचेरी पर कब्जा करने वाली पहली यूरोपीय शक्ति पुर्तगाली थे। हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए अड्डा बनाया गया था जिसमें पुर्तगाली आते हैं। कलकत्ता का संस्थापक जॉब चार्नॉक था। भारत में यूरोपीय शक्तियों के प्रवेश के संदर्भ में सही कथन है, इसको आपको डायरेक्ट ही याद करना है कि अंग्रेजों ने अपना पहला कारखाना दक्षिण भारत में मछलीपट्टनम में लगाया। पूरी भारत में अंग्रेजी कंपनी ने सोलह सौ तैंतीस ईस्वी में उड़ीसा में पहला कारखाना लगाया। डुप्ली के नेतृत्व में फ्रांसीसियों ने सत्रह सौ छियालीस ईस्वी में मद्रास पर कब्जा किया था। फिर आता है कि भारत के साथ व्यापार के लिए सर्वप्रथम संयुक्त पूंजी कंपनी आरंभ करने वाले लोग ब्रिटेन के थे। इसमें सही कथन आपको डायरेक्ट ही याद कर लेना है कि डचों ने फ्रांसीसियों को पराजित किया और आधुनिक कोच्चि में उन्होंने फोर्ट विलियम कॉलेज की, फोर्ट विलियम्स का निर्माण किया। ये आपको डायरेक्ट ही याद करना है जो कि फैक्ट वाइज है। अब फिर आता है कि भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सफलता का राज था कि भारत में राष्ट्रीय भावना की कमी, कंपनी की सेवा को और पश्चिमी प्रशिक्षण मिला था और उनके पास आधुनिक हथियार थे और भारतीय सैनिकों में राष्ट्रीय भावना का अभाव था, जिसके फलस्वरूप कोई भी उन्हें अच्छा वेतन दे और अपनी सेवा में लगा सकता था। तो इस तरीके से ईस्ट इंडिया कंपनी की ये सफलता के प्रमुख राज है, जिसको आप कोई पॉइंट याद कर सकते हैं। फिर आता है कि ब्रिटिश कंपनियों में से भारत में व्यापार करने वाला पहला अधिकार पत्र कौन सा था? लिवेंट कंपनी का। फिर आता है आपका कि लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत का बादशाह कौन था? अकबर था। फिर आता है वह मुगल सम्राट जिसके शासनकाल में East India Company, English East India Company ने भारत में सर्वप्रथम कारखाना स्थापित किया जहांगीर के काल में। फिर आता है सूरत, सतारा, बॉम्बे, पणजी में ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रारंभिक वेस्टर्न प्रेसिडेंसी कहाँ पर है? सूरत में। भारत में 1613 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की कहाँ पर? सूरत में। फिर आता है सत्रहवीं शताब्दी में के पहले चतुर्थांश जो कि सोलह सौ पच्चीस ईस्वी में है तक ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने कारखानों को स्थापित कर लिए थे कहाँ? सूरत में, भरूच में, बुरहानपुर, अहमदाबाद और आगरा में। फिर आता है आपका कि वह अंग्रेज अधिकारी जिसने पुर्तगालियों को स्वाली के स्थान पर हराया था, थॉमस वेस्ट ने। यूरोपीय व्यापारी कंपनियों ने सूरत में सर्वप्रथम अपना कारखाना स्थापित किया अंग्रेजों ने। ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रारंभिक दौर में वेस्टर्न प्रेसिडेंसी थी कहाँ? सूरत में। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बम्बई लिया हुआ था पुर्तगालियों से। अवध के नवाब सादत अली ने प्रयागराज इलाहाबाद का किला अंग्रेजों को सौंप दिया था सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में। फिर आता है आपका कि ईस्ट इंडिया कंपनी का गवर्नर जिसे औरंगजेब द्वारा भारत से निष्कासित किया गया था वह कौन था? Sir John Child. Karnataka प्रथम कर्नाटक का युद्ध का तात्कालिक कारण क्या था? प्रथम कर्नाटक युद्ध था का कि अंग्रेजों द्वारा फ्रांसीसी जहाजों का अधिग्रहण। फिर आता है कर्नाटक युद्ध लड़ा गया अंग्रेजी और फ्रांसीसियों के बीच। इसमें आपके सही सुमेलित है कि प्रथम कर्नाटक युद्ध के दौरान एक्सलापला की संधि हुई थी। द्वितीय कर्नाटक युद्ध के एक अनिर्णायक युद्ध था। तृतीय कर्नाटक युद्ध के दौरान पेरिस की संधि से अंत हुआ था और प्रथम मैसूर युद्ध में ब्रिटिशों की हार हुई थी। अब इसमें कुछ युद्ध और उनके वर्ष दिए गए जिनको आपको डायरेक्ट ही याद करना है कि कर्नाटक का प्रथम युद्ध सत्रह सौ छियालीस से अड़तालीस के बीच हुआ, कर्नाटक का द्वितीय युद्ध सत्रह सौ उनचास से चौवन ईस्वी के बीच हुआ और कर्नाटक का तृतीय युद्ध सत्रह सौ अंठावन से तिरसठ के बीच हुआ था। तो ये प्रमुख युद्ध है कर्नाटक के, इनको आपको याद करना है। फिर आता है प्रथम यूरोपीय नीति, यूरोपीय व्यक्ति जिसने भू क्षेत्र अर्जित करने के उद्देश्य से भारतीय राजाओं के झगड़ों में भाग लेने की नीति आरंभ की, उसमें डूप्ले था। भारत में फ्रांसीसियों ने अपना सबसे पहला कारखाना स्थापित किया सूरत में। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी संस्थापित हुई लुई चौदहवें के शासनकाल में। भारत ने में फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक माना जाता है कॉलबर्ट को। बंगाल में डचों द्वारा स्थापित कारखाना कौन सा है? हुगली और चिनसूरा। फिर आता है डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने पटना में अपनी फैक्ट्री स्थापित की सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में। फ्रांसीसी दक्कन के में शक्ति आंदोलन स्थापित करने में असफल रहे क्योंकि उन्होंने अंग्रेजों की फौज शक्तिशाली थी। भारत में यूरोपीय शक्तियों के आगमन का क्रम क्या है कि पहले नंबर पर पुर्तगाली आए, फिर डच आए, फिर अंग्रेज आए, फिर फ्रांसीसी आए। अब इसमें सुमेलित करके दिए गए हैं कि फ्रांसीसी, डच, पांडिचेरी में फ्रेंच आए, गोवा में पुर्तगाली, ट्रांसकेबार में डेनिश या डेन और सद्रास में डच आए। अब आता है यूरोपवासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता था बिहार से। अब आते हैं कि भारत में डचों द्वारा स्थापित प्रमुख व्यापारिक केंद्र कौन कौन से हैं कि आता है नागपट्टनम, चिनसूरा, मछलीपट्टनम, सूरत, भरूच, आगरा, कोचीन, अहमदाबाद तथा पटना। इसके अंतर्गत ये प्रमुख डचों के प्रमुख व्यापारिक केंद्र हैं। अब आता है कि यूरोपियों में स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी के रूप में सबसे अंत में आए कौन आए हुए थे? फ्रांसीसी। अब आता है आपका कि कंपनी एक असंगत है परंतु यह उस व्यवस्था का भाग है जहां सब कुछ ही असंगत है, या किसके द्वारा कहा गया था? ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में टिप्पणी की गई थी जीबी मैकाल के द्वारा। फिर आता है एक्सला पिला की संधि, जो कि सत्रह सौ अड़तालीस की संधि के संदर्भ में सत्य कथन था कि इससे अंग्रेजों को मद्रास पुनः प्राप्त हुआ था। फिर आता है कि भारत में अंग्रेजों की सफलता तथा फ्रांसीसियों की असफलता के कारण क्या था कि उन्होंने अंग्रेजों को बंगाल विजय से अपार धन एवं जनशक्ति का मिलना, अंग्रेजों की बेहतर नौसैनिक ताकत इनकी प्रमुख सफलता और असफलता के, अंग्रेजों की सफलता और फ्रांसीसियों की असफलता के प्रमुख कारण थे। अब आता है आपका ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब के बारे में। ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब के संदर्भ में देखा जाए तो मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर मुर्शिद कुली खां था और वह भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व को प्रारंभ किया हुआ था प्लासी के युद्ध के पश्चात। फिर आता है इसके बाद आपका नेक्स्ट की सिराजुद्दौला लाइव लॉर्ड क्लाइव को परास्त किया हुआ था, परास्त हुआ था किसके दौरान? प्लासी के युद्ध में। फिर इसके बाद आता है कि भारतवर्ष में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन था? Lord Robert Clive, Albuquerque, Robert Clive, फ्रांसीसी डुप्ले तथा लॉर्ड कॉर्नवालिस में से किसे जिसे स्वर्ग से उत्पन्न सेनानायक कहा गया है वह कौन है? Robert Clive. Plassey का युद्ध मैदान अवस्थित है पश्चिम बंगाल में। प्लासी का युद्ध कहाँ लड़ा, कब लड़ा गया था? सत्रह सौ सत्तावन में। फिर आता है आपका कि बंगाल का वह नवाब जिसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित की, उसमें मीर कासिम है। फिर आता है कि सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिसने अंग्रेजों के भारत में प्रभुत्व को संस्थापित किया वह बक्सर का युद्ध था। बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक कौन था? शाह आलम द्वितीय। बंगाल की लड़ाई, बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का नवाब कौन था? मीर जाफर। फिर आता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत में प्रथम निर्णायक सैन्य सफलता मानी जाती है बक्सर के युद्ध के दौरान।
फिर आता है आपका कि ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्राप्त की थी किसके द्वारा? शाह आलम द्वितीय के द्वारा। फिर इसके बाद आता है आपका कि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी प्राप्त की गई थी, मुगल सम्राट ने प्राप्त की थी। वह गवर्नर जिसके कार्यकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी को शहंशाह शाह आलम द्वारा बंगाल, बिहार, उड़ीसा में दीवानी अधिकार दिए गए थे, वह लॉर्ड क्लाइव था। फिर आता है सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी प्रदान की हुई थी पर बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को। इलाहाबाद की संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उप दीवान नियुक्त किया था, किसे? मोहम्मद रजा खान को। सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में दीवानी प्राप्त किए जाने के बाद ब्रिटिश सबसे पहले जिस पर्वतीय जनजाति के संपर्क में आया वह कौन सी जनजाति थी? खासी जनजाति। इसके बाद आता है कि अवध सल्तनत के हिंदू नवाब वजीर के संदर्भ में सत्य है। इनके संदर्भ में क्या क्या सत्य है कि यह राजा टिकैत राय नवाब आसफुद्दौला के अर्थमंत्री थे और अवध के नवाबों के राज्य में सामान्यतः कतिपय हिंदू जातियों के लोगों का उच्च स्थान प्राप्त था। फिर आता है इन्होंने अठारहवीं शताब्दी अठारहवीं शतक में में भारत में लड़े गए युद्धों का सही कालानुक्रम में आता है, जिसमें पहले नंबर पर आता है अंबर का युद्ध, फिर आता है प्लासी का युद्ध, फिर लड़ा गया था वांडीवास का युद्ध, फिर उसके बाद बक्सर का युद्ध। अब आता है वांडीवास का युद्ध सत्रह सौ साठ में किसके बीच किसने किसको हराया था? ब्रिटिश ने फ्रेंच को हराया था। फिर इसके बाद आपका आता है कि फ्रांसीसी सेनापति जो सत्रह सौ साठ में वांडीवास युद्ध में पराजित हुए थे वह कौन थे? काउंट लाली, यह सत्रह सौ साठ में पराजित हुए थे। अब आता है हमारा नेक्स्ट इसके अंतर्गत कि इसमें सुमेलित दिया गया है कि बक्सर का युद्ध, बक्सर का युद्ध किस किस के बीच लड़ा गया था? मीर कासिम के विरुद्ध ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा। वांडीवास का युद्ध फ्रांसीसी के विरुद्ध ईस्ट इंडिया कंपनी। चिल, चिलियावाला का युद्ध जो था डलहौजी के विरुद्ध सिखों के द्वारा, और खुर्दा का युद्ध था जो निजाम विरुद्ध मराठे के द्वारा लड़ा गया था। और भारत में अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध किसके द्वारा हुआ था? मराठों के द्वारा सर्वाधिक विरोध अंग्रेजों का किया गया था। अब आता है आपका कि क्षेत्रीय राज्य में पंजाब एवं मैसूर के बारे में, जिसमें पहला आता है इसमें कि दिल्ली, काबुल, मकरानस और श्रीनगर से में से रणजीत सिंह के राज्य में सम्मिलित था श्रीनगर। रणजीत सिंह संबंधित थे सुकरचकिया मिसल से। महाराजा रणजीत सिंह के राज्य की राजधानी लाहौर थी। राजा रणजीत सिंह ने अदालत आला स्थापना की हुई थी लाहौर में। इसके बाद आता है रणजीत सिंह ने प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था किससे? शाह सूजा से। ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्मों सभी धर्मों को एक निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंख की रोशनी ले ली। यह किसने कहा था? महाराजा रणजीत सिंह ने। महाराजा रणजीत सिंह के उत्तराधिकारी खड़क सिंह थे। सिख राज्य का अंतिम राजा दिलीप सिंह रहे थे। अब आता है पंजाब के पूर्व महाराजा दलीप सिंह के विषय में तेईस अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को उनका निधन पेरिस में हुआ। नासिक में उनकी अंत्येष्टि हुई। उन्होंने कभी भी सिख धर्म नहीं छोड़ा था और वह कभी भी रूस नहीं गए थे। में से कथन सही है कि उन्होंने तेईस अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे को उनका निधन पेरिस में हुआ था। इन सभी कथनों में से यह कथन इनका सही है। अब आता है आपका नेक्स्ट कि पंजाब के विलय के पश्चात।
पंजाब पर शासन करने के लिए तीन परिषद के सदस्य थे। कौन थे? सर हेनरी लॉरेंस अध्यक्ष थे और सन जॉन रॉल्स और चार्ल्स ग्रेनविल मार्शल इसके और अन्य सदस्य थे। अब आता है कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध विजय में कौन विजयी हुआ? हैदर अली। 1755 में डिंडीगुल मैसूर में एक आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना हैदर अली के द्वारा की गई। ब्रिटिश जनरल जिसने हैदर अली को पोर्टोनोव के वे के युद्ध में हराया था, सर आयरकूट के द्वारा। टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी बनवाई थी कहाँ पर? श्रीरंगपट्टनम में। वह भारतीय शासक जिसने विदेशों में आधुनिक पद्धति से दूतावास स्थापित किए थे टीपू सुल्तान के द्वारा। टीपू सुल्तान ने ब्रिटिश सेना को 1780 ईस्वी में पोल्लीलूर में हराया था। अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि टीपू सुल्तान के साथ की हुई थी। टीपू सुल्तान अंग्रेजों के साथ युद्ध में 1799 ईस्वी में मारे गए। अब आता है आपका नेक्स्ट कि सुमेलित इसमें बताए गए हैं कि ये डायरेक्ट ही सुमेलित है, जिनको आपको सीधा ही याद कर लेना है कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हैदर अली उसमें विजित हुआ। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध एक अनिर्णायक युद्ध था। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो था वह टीपू सुल्तान युद्ध में पराजित हुआ और अपना भूभाग अंग्रेजों को दे दिया। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू पराजित हुआ और युद्ध के मध्य दिवंगत हो गया। फिर और भी अन्य सुमेलित हैं, इसमें संधि दी गई है। इलाहाबाद की संधि कब हुई थी? सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। मंगलौर की संधि सत्रह सौ चौरासी में, सालवाई की संधि सत्रह सौ बयासी में, मद्रास की संधि सत्रह सौ उनसठ में। बेगम समरू में एक अति महत्व प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया था सरधना में। इसमें उपरोक्त कथन डायरेक्ट ही सही है कि महाराजा रणजीत सिंह ने लाहौर में तोपों का निर्माण के लिए आधुनिक ढलाई खाने स्थापित किए और आमेर में सवाई जयसिंह ने यूक्लिड के रेखागणित के तत्वों का संकलन संस्कृत में अनुवाद करवाया। मैसूर में टीपू सुल्तान ने श्रृंगेरी मंदिर में देवी शारदा की मूर्ति के निर्माण के लिए धन दिया था। तो इसमें ये जो ऑब्जेक्टिव वाइज जो दिया गया उसका डायरेक्ट ही इसमें उत्तर दिया गया है कि पहला पॉइंट कि ये महाराजा रणजीत सिंह ने लाहौर में तोपों के निर्माण के लिए आधुनिक ढलाई खाने स्थापित किए। दूसरा कि आमेर में सवाई जयसिंह ने यूक्लिड के रेखागणित के तत्वों को संस्कृत में अनुवाद कराया और तीसरा कि ये मैसूर में टीपू सुल्तान ने श्रृंगेरी मंदिर में देवी शारदा की मूर्ति के लिए धन दिया हुआ था। और भी अन्य सत्य कथन में आता है कि प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला की पराजय के लिए मीर जाफर ने अंग्रेजों से मिलकर षड्यंत्र रचा हुआ था। प्लासी के युद्ध का क्या कारण था कि इन्होंने प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला की पराजय के लिए मीर जाफर से अंग्रेजों से मिलकर षड्यंत्र रचा हुआ था। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल के खिलाफ बगावत नहीं की हैदराबाद राज्य के निजाम ने। अब आता है गवर्नर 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 जनरल और वायसराय के बारे में। इसमें सही कथन है जिसमें आता है पहला कि उसके अंतर्गत कि जन प्रशासन की नींव वॉरेन हेस्टिंग द्वारा मजबूती में रखी गई, जिस पर ऊपरी संरचना का कॉर्नवालिस ने की। फिर ईस्ट इंडिया कंपनी की असैनिक और सैनिक सुधार करने का श्रेय क्लाइव को था और डालहौजी डाल लॉर्ड डलहौजी ने विपगत के सिद्धांत के आधार पर ब्रिटिश साम्राज्य में समृद्ध क्षेत्र जोड़े हुए थे। और भी अन्य सत्य कथन डायरेक्ट दिए गए हैं जिनको आपको पॉइंट वाइज ही याद करना है कि बंगाल का पहला गवर्नर रॉबर्ट क्लाइव था, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग था और भारत का प्रथम governor general Lord William Bentinck था। अब आता है कि घटनाओं के सही क्रम को देखा जाए तो इसमें बक्सर का युद्ध जो हुआ था वह 22 अक्टूबर 1764 को, क्लाइव का पुनः भारत आगमन 3 मई 1765 को, इलाहाबाद की संधि अगस्त 1765 को, वॉरेन हेस्टिंग का गवर्नर जनरल बनना 1774 ईस्वी में। फिर आता है कि भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन था? लॉर्ड क्लाइव। अंग्रेजों के विरुद्ध बनारस विद्रोह का नेतृत्व राजा चेत सिंह ने किया। बंगाल के दुई शासन प्रणाली लागू की गई लॉर्ड रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा। अब इसमें कथन और कारण दिए गए हैं। कथन और कारण में दोनों ही सत्य हैं और उनका स्पष्टीकरण भी है, तो आप कथन सुन लेंगे और कारण भी सुन लेंगे कि बंगाल में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना वॉरेन हेस्टिंग के काल में हुई थी और उसने सर विलियम जोन्स के पक्ष में उक्त विदत संस्था की अध्यक्षता का प्रस्ताव अस्वीकार कर दिया था। और इसमें कारण इसी का है कि वॉरेन हेस्टिंग स्वयं एक उद्भट विद्वान तथा पार्श्व विद्या का प्रखर समर्थक था जो संस्कृत, फारसी, अरबी के अध्ययन को प्रोत्साहित करता था। तो इसमें कथन और कारण दोनों ही सही है। अब आता है कि कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना का समय बंगाल, ए, बंगाल का गवर्नर जनरल था लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग। सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित थी वॉरेन हेस्टिंग से। फिर आपका आता है कि बंगाल में द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त किया हुआ था वॉरेन हेस्टिंग ने। वह गवर्नर जनरल जिस पर ब्रिटिश संसद ने महाभियोग का मुकदमा चलाया था वॉरेन हेस्टिंग के द्वारा। अब इसमें डायरेक्ट ही सुमेलित है कौन कौन सी कि बक्सर का युद्ध 1764 में हुआ, सहायक संधि सत्रह सौ अंठानवे में हुई, भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक अधिकार समाप्त 1833 में हुआ, ब्रिटिश नागरिकों एवं कंपनियों के लिए भारत में व्यापार का खोला जाना 1813 ईस्वी में। अब आता है कि भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना की हुई थी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। वह गवर्नर जनरल जिसने भारत की प्रसंबद्धताबद्ध सिविल सेवा या convented civil services of India का सृजन किया, जो कालांतर में भारतीय सिविल सेवा के नाम से जानी गई, वह कॉर्नवालिस के द्वारा। फिर आता है आपका कि 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में प्रायः कंपनी बहादुर की शान शौकत का स्थानीय प्रतिनिधि कहा जाता है था दरोगा को। लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ स्थित है? गाजीपुर में। 1802 ईस्वी में बसीन की संधि पर हस्ताक्षर किए हुए थे अंग्रेज और बाजीराव द्वितीय के मध्य में। लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार पेशवा बाजीराव द्वितीय था। सहायक संधि को क्रियान्वित किया गया लॉर्ड वेलेजली के काल में। सहायक संधि व्यवस्था को स्वीकार करने वाला प्रथम भारतीय देशी शासक हैदराबाद के निजाम रहे हैं। अब आता है आपका नेक्स्ट कि हैदराबाद, मैसूर, अवध, सिंधिया में लॉर्ड, लॉर्ड वेलेजली के साथ सहायक संधि करने वाले राज्यों का सही क्रम है कि हैदराबाद में पहले ही सहायक संधि हुई, फिर मैसूर में, फिर अवध में, फिर सिंधियाओं के द्वारा सहायक संधि की गई। इसके बाद आता है कि संगोली की संधि कब हुई थी? 1815 ईस्वी में। सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला शासक कौन था? अवध का नवाब।
अब आता है आपका कि भारतीय राज्यों पर अंग्रेजी प्रभुत्व स्थापित करने के लिए प्रशासन में सहायक संधि का जो प्रणाली का सूत्रपात हुआ वह किसके कारण हुआ? लॉर्ड वेलेजली के द्वारा। ईस्ट इंडिया कंपनी का राजपूत राज्यों में सहायक संधि करने का मुख्य उद्देश्य अंग्रेजों की प्रभुसत्ता स्थापित करना था। वो वह समय जब नेपोलियन की शक्ति के सामने यूरोप में साम्राज्य धराशायी हो रहे थे, तत्कालीन समय में वह ब्रिटिश गवर्नर जनरल भारत में ब्रिटिश पताका फहराए रखी, तो यह लॉर्ड वेलेजली के समय में। फिर आता है कि आंग्ल नेपाल युद्ध किसके शासनकाल में हुआ था? लॉर्ड हेस्टिंग के शासनकाल में। अब इसमें सही सुमेलित बताना है कि हेक्टर मुनरो किससे संबंधित है? बक्सर के युद्ध से। लॉर्ड हेस्टिंग आंग्ल नेपाल युद्ध से। लॉर्ड वेलेजली चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध से। लॉर्ड कॉर्नवालिस तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध से संबंधित है। अब आता है तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध संबंधित है लॉर्ड हेस्टिंग से। सर थॉमस मुनरो मद्रास के गवर्नर 1820 से 1827 ईस्वी तक रहे। फिर आता है कि तथाकथित कुशासन के आधार पर जिस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य के प्रशासन को लिया था वह लॉर्ड विलियम बेंटिंक था। गवर्नर जनरल तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध से संबंधित थे लॉर्ड कॉर्नवालिस। ठगों के दमन से संबंधित था कैप्टन स्लीमैन। सती प्रथा पर पाबंदी विलियम बेंटिंक के लगाई। विलियम बेंटिंक के द्वारा सती प्रथा समाप्त की गई अठारह सौ उनतीस में। बंगाल में दासों के निर्यात को रोक दिया गया अठारह सत्रह सौ नवासी में। लॉर्ड डलहौजी द्वारा अवध का अंग्रेजी राज्य में विलय कुप्रशासन के कारण हुआ। ब्रिटिश साम्राज्य में अवध का विलय अठारह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ। फिर आपका सही सुमेलित है। पंजाब का विलय अठारह सौ उनचास में हुआ। अठारह सौ अड़तालीस में सतारा का विलय हुआ। अठारह सौ छप्पन में अवध का विलय हुआ। अठारह सौ पचपन में करौली का विलय हुआ। तो ये प्रमुख विलय है जिसको आपको याद करना है। अब आता है कि बघात रियासत का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय 1850 में हुआ। वह गवर्नर जनरल जिसने विलय की नीति नियोजित क्रियान्वित की डलहौजी के समय में। जेम्स एंड्रूज रेमजी भारत के जिस गवर्नर जनरल का वास्तविक नाम था वह लॉर्ड डलहौजी था। भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान झांसी, संबलपुर और सतारा राज्यों का विलय क्रम है, जिसमें सतारा पहले नंबर पर, सतारा, फिर संबलपुर, फिर झांसी, यह एक इसका क्रम है। अब आता है अंग्रेजों द्वारा सिंध विजय संपन्न हुई थी। कब हुई थी? लॉर्ड एलनबरो के समय में। सिंध पर ब्रिटिश ने कब्जा किया हुआ था 1843 ईस्वी में। जब अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ तो उस समय अवध का ब्रिटिश रेजिडेंट था जेम्स आउट्रम। भारत में प्रथम रेलवे लाइन जिस ब्रिटिश गवर्नर के समय बिछाई गई थी वह लॉर्ड डलहौजी था। भारत में प्रथम रेल लाइन का निर्माण हुआ था बम्बई और थाने के मध्य में प्रथम रेलवे लाइन का विस्तार हुआ, निर्माण हुआ था। अब आता है कि भारत में पहली रेलवे लाइन शुरू की गई थी अठारह सौ तिरपन में। इसके बाद आता है कि वह कंपनी जिसने सर्वप्रथम भारत में रेल यात्रा प्रारंभ की, ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे ने। ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार किसके द्वारा किया गया? लॉर्ड डफरिन के समय में। पब्लिक वर्कर्स डिपार्टमेंट को 1845 से 1855 ईस्वी के दौरान स्वरूप देने वाले थे लॉर्ड डलहौजी। फिर आता है कि विधवा पुनर्विवाह अधिनियम क्रियान्वित किया गया लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में।
एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़कर सुनाया था किसने? लॉर्ड कैनिंग ने। भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग था। अपने पुत्र के स्थान पर दूसरे उत्तराधिकारी को गोद लेने के अधिकार को पुनः स्थापित किया गया था। अठारह सौ अंठावन की सामग्री की घोषणा में यह किया गया था। अब आता है कि महारानी विक्टोरिया को भारतीय का भारत का सामग्री नियुक्त किया गया था अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी में। वह गवर्नर जनरल जिसने भारत में दास प्रथा को समाप्त किया था लॉर्ड एलनबरो ने। फिर आता है आपका कि लॉर्ड कॉर्नवालिस स्थायी बंदोबस्त से संबंधित है, लॉर्ड वेलेजली सहायक संधि से, लॉर्ड डलहौजी विपगत के सिद्धांत से, लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से, लॉर्ड हेस्टिंग तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध से और लॉर्ड विलियम बेंटिंक अठारह सौ उनतीस में सत्रहवें रेगुलेशन से। यह सभी एक दूसरे से सुमेलित हैं। और भी अन्य है कि स्थायी बंदोबस्त कब प्रारंभ किया गया था? कल लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में। पेशवाई को समाप्त किया गया था अठारह सौ अठारह ईस्वी में। और अन्य सुमेलित शब्द आते हैं जैसे सर जॉन शोर को निष्क्रियता के संदर्भ में जाना गया, लॉर्ड एलनबरो के सामने सिंध का विलय हुआ, लॉर्ड डलहौजी में अवध का विलय, लॉर्ड वेलेजली के समय में चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था, लॉर्ड डलहौजी अवध का विलीनीकरण से संबंधित है, लॉर्ड डफरिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई, फिर लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय में चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस को पारित किया गया और लॉर्ड लिटन के समय में द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध का प्रारंभ होना हुआ था। अब आता है कि राजपूताना की देसी रियासतों के साथ अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ अठारह की अधीनस्थ संधि की बातचीत की हुई थी चार्ल्स मेटकॉफ ने। वह गवर्नर जनरल जो चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति के साथ जुड़ा हुआ है वह जॉन लॉरेंस है। फिर आता है कि भारत में विकेंद्रीकरण का प्रारंभ वित्तीय विकेंद्रीकरण लॉर्ड मेयो के समय में हुआ। भारत में अंग्रेजों के समय की प्रथम जनगणना लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुई थी। वह वायसराय जिसकी हत्या अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जब भी एक भ्रमण पर थे एक दंडित अपराधी द्वारा की गई थी लॉर्ड मेयो के समय में। अफगानिस्तान के प्रति एक जोश भरी अग्र या फॉरवर्ड नीति का अनुसरण करने वाला वह गवर्नर जनरल कौन था? लिटन था। फिर आता है भारत का वायसराय सबसे दीर्घकाल तक रहा लॉर्ड लिनलिथगो, लॉर्ड कर्जन जो कि द्वितीय सर्वाधिक कार्यकाल इनका रहा। भारत में स्थानीय स्वायत्त शासी संस्थाएं अठारह सौ बयासी ईस्वी में संसद सशक्त की गई थी लॉर्ड रिपिन द्वारा। फिर आता है इल्बर्ट बिल संबंध में आता है कि यूरोप के लोगों के मामले की सुनवाई करने के लिए भारतीय नागरिकों न्यायाधीशों पर लगाई गई अयोग्यताओं को हटाए जाने से है। फिर आता है कि महिलाओं तथा बच्चों की कार्यावधि के घंटों को सीमित करने तथा स्थानीय शासन की आवश्यक नियम बनाने के लिए प्राधिकृत करने के लिए प्रथम फैक्ट्री अधिनियम अभिग्रहण किया गया था लॉर्ड रिपिन के कार्यकाल में। फिर आता है कि भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक किसे माना गया है? लॉर्ड रिपिन को। इसके बाद आता है आपका सही सुमेलित करना है। क्लाइव किससे संबंधित है? बंगाल के दोहरे शासन से। बेंटिंक अंग्रेजी शिक्षा से, चार्ल्स मेटकॉफ प्रेस पर से प्रतिबंध हटाने से, लॉर्ड विलियम बेंटिंक सती प्रथा पर प्रतिबंध से, लॉर्ड रिपिन।
स्वायत्त शासन से, लॉर्ड कर्जन बंगाल विभाजन से। फिर आता है आपका भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना हुई थी किसके काल में? लॉर्ड कर्जन के काल में। प्राचीन स्मारक संरक्षण एक्ट पारित हुआ था लॉर्ड कर्जन के काल में। भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से की हुई थी जेके गोखले ने। इंपीरियल क्रेडिट कॉर्प्स की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? लॉर्ड कर्जन के द्वारा। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के दौरान Lord Curzon, Lord Chelmsford, Lord Hardinge, Lord Irwin वायसरायों का जो सही क्रम है उसमें आता है Lord Curzon, Lord Hardinge, Lord Chelmsford और लॉर्ड इरविन। इसके अंतर्गत ये प्रमुख सही कालानुक्रम है। अब आता है कि असैनिक प्रशासन 1905 के संदर्भ में सत्य कथन है, जिसमें आता है कि लॉर्ड कर्जन को प्रांतीय सीमाओं को पुनर्गठित करने का निर्णय लिया, पूर्वी बंगाल और असम नामक नया प्रांत बनाया गया। तो इसके संदर्भ में यह असैनिक प्रशासन 1905 के संदर्भ में। फूट डालो और राज करो की रणनीति अपनाई गई लॉर्ड कर्जन और लॉर्ड मिंटो के द्वारा। फिर आता है मुझे विश्वास है कि कांग्रेस अपने विनाश की तरफ बढ़ रही है और ये मेरी यह इच्छा है कि भारत में रहते होगी भारत में रहते होगी कि इसके शांतिप्रिय निधन के लिए इसका सहायक बनूं। यह किस किसका कथन है? यह लॉर्ड कर्जन का कथन है। फिर एक और कथन लॉर्ड मिंटो के द्वारा दिया गया कि वह गवर्नर जनरल जिसने सबसे पहले पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था मुसलमानों को जीतने व उन्हें कांग्रेस के विरुद्ध करने का इस्तेमाल किया। फिर आता है आपका कि भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय लॉर्ड रीडिंग था। और अब इसमें सही सुमेलित बताए गए हैं। Pitt's India Act Warren Hastings से संबंधित है। डॉक्ट्रिन ऑफ लेक्स लैप्स जो है डलहौजी से, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लिटन से, इल्बर्ट बिल रिपन से, ठगी का दमन विलियम बेंटिंक, रिंग फेस की नीति वॉरेन हेस्टिंग से संबंधित है। अब आता है कि ब्रिटिश भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित क्रियान्वित हुआ, लॉर्ड हेस्टिंग के समय में ये हुई थी। अब आता है आपका नेक्स्ट, इसमें सही सुमेलित बताना है जिसके अंतर्गत ये दिए ही गए हैं कि चूक या हड़प्पा नीति किसकी है, डलहौजी की। बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन का, बंगाल में दोहरा शासन क्लाइव का, सामाजिक सुधार जो है वह बेंटिंक से संबंधित है। अब आते हैं आपकी सूची एक और दो दी गई है जिसमें ये सुमेलित है कि बंगाल में फोर्ट विलियम प्रेसिडेंसी का governor governor general regulating act के अधीन था, जिसमें चार्ल्स कार्नवालिस, कार्नवालिस का दूसरा अर्ल और पहला मार्किस एक दूसरे से सुमेलित है। फिर आता है कि भारत का गवर्नर जनरल जिसे चार्टर एक्ट 1833 के अधीन था, जिसमें James Andrews Brown, Ramsay, Dalhousie का अर्ल और मार्किस शामिल हैं। फिर आता है भारत का गवर्नर जनरल और वायसराय, भारत का गवर्नर जनरल और वायसराय इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ अंठावन के अधीन Gilbert John Elliot, Murray Kinmont और मिंटो का अर्ल रहे हैं। गवर्नर जनरल और सम्राट का प्रतिनिधि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 के अधीन आर्कीवाल्ड पर्सिवल वेवेल, वाइकाउंट और अर्ल वेवेल इसके अंतर्गत एक दूसरे से सभी सुमेलित हैं। अब आता है कि वह वायसराय जिसके कार्यकाल में भारतीयों को राय बहादुर और खान बहादुर की उपाधियां प्रदान करना प्रारंभ किया गया कैनिंग के काल में। अब आता है हमारा नेक्स्ट टॉपिक कि ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभाव। इसके संदर्भ में देखते हैं जिसके अंतर्गत पहला आता है आपका कि भारत में उपनिवेशी शासनकाल में, भारत में उपनिवेशी शासनकाल में होम चार्जेस भारत में संपत्ति का दोहन महत्वपूर्ण अंग है। वह निधियां जो होम चार्जेस का संगठक है, जिसमें के अंतर्गत आता है कि लंदन में ईस्ट इंडिया का ऑफिस के भरण पोषण के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली निधि, भारत में कार्यरत अंग्रेज कर्मचारियों के वेतन तथा पेंशन देने हेतु प्रयोग में लाई जाने वाली निधि इसके अंतर्गत एक प्रमुख इसके महत्वपूर्ण अंग है। अब आता है शब्द इंपीरियल प्रेफरेंस का प्रयोग किया जाता था किसमें? भारत में ब्रिटिश आयातों पर दी गई विशेष रियायतों से। ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में उद्योगों का कोई स्वतंत्र विकास नहीं हुआ। इसका कारण क्या था कि धनिक वर्ग द्वारा भूसंपत्ति में निवेश करने को तरजीह दिया गया। इस्तिमरारी बंदोबस्त लागू किया गया लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। स्थायी बंदोबस्त प्रारंभ किया गया लॉर्ड कॉर्नवालिस के प्रशासन में। स्थायी बंदोबस्त किसके लिए था? जमींदारों से संबंधित था। लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा स्थायी बंदोबस्त कब लागू किया गया? सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। फिर आता है आपका कि चिरस्थायी बंदोबस्त जो कि सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी के अंतर्गत जमींदारों की अपेक्षा की गई कि वे खेतिहारों को पट्टा जारी करें, उनके जमींदारों ने पट्टा जारी नहीं किया। इसका कारण क्या था कि जमींदारों के ऊपर कोई सरकारी नियंत्रण नहीं था। बिहार में परमानेंट सेटलमेंट, परमानेंट सेटलमेंट लागू करने का कारण था भू राजस्व का राजस्व निर्णय करना। फिर आता है अठारह सौ पैंतालीस ईस्वी में, अठारह सौ पचासी ईस्वी में बिहार और बंगाल में भूमि पर किराएदारों के अधिकारों पर बंगाल किराएदारी अधिनियम द्वारा किया गया था। ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में रैयतवाड़ी बंदोबस्त के प्रारंभ किए जाने के संबंध में है Alexander Read, Thomas Munro, Elphinstone, Wingate और गोल्ड स्मिथ आते हैं। टॉम सर थॉमस मुनरो जिस भूराजस्व बंदोबस्त से संबंधित है वह कौन सा बंदोबस्त है? रैयतवाड़ी बंदोबस्त। फिर आता है आपका कि अंग्रेजों ने रैयतवाड़ी बंदोबस्त लागू किया मद्रास और बम्बई प्रेसिडेंसी में। अंग्रेजों ने रैयतवाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ की थी? मद्रास प्रेसिडेंसी में। ब्रिटिश व्यवस्था में रैयतवाड़ी भूराजस्व संग्रहण प्रचलित था दक्षिण और पश्चिम भारत में। रैयतवाड़ी बंदोबस्त के संदर्भ में कौन कौन से कथन सही हैं? इसमें सभी कथन दिए गए हैं कि किसानों द्वारा कर लगान सीधे सरकार को दिया जाता था और सरकार रैयत को पट्टे देती थी और कर लगाने के पूर्व भूमि का सर्वेक्षण और मूल्य निर्धारण किया जाता था। अब आता है कि वह प्रथा जिसके तहत किसानों एवं स्वयं भूमि का मालिक होता था उसे सरकार को भू राजस्व के भुगतान के लिए जिम्मेदार माना जाता था, वह कौन सी व्यवस्था थी? वह रैयतवाड़ी व्यवस्था थी। अब आता है कि ब्रिटिश सरकार ने भारत के अलग अलग भागों में भू राजस्व की अलग अलग व्यवस्था लागू की हुई थी और इससे भारतीय किसानों को अलग अलग वर्ग बनाए हुए थे। और अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना की गई। पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम उन्नीस सौ ईस्वी में पारित किया गया। सुमेलित है जिसमें व्यवस्था और संबंधित राज्य दिए गए। जजमानी व्यवस्था उत्तर भारत में प्रचलित थी, बारह बलूट व्यवस्था महाराष्ट्र में, मिरासी व्यवस्था तमिलनाडु में और अडाडे व्यवस्था जो थी वह कर्नाटक में प्रचलित थी। अब आता है इसके बाद कि नेक्स्ट ब्रिटिश भारत में सैन्य बल पर केंद्रीय राजस्व का कुल प्रतिशत कितना व्यय होता था? वह चालीस प्रतिशत व्यय होता था। फिर आता है आपका नेक्स्ट इसके अंतर्गत कि दादा भाई नौरोजी द्वारा प्रतिपादित अपव्यय सिद्धांत या ड्रेन थ्योरी की सही परिभाषा क्या है। इसके अंतर्गत सही परिभाषा आती है कि भारत की राष्ट्रीय संपदा का एक भाग अथवा कुल वार्षिक उत्पाद ब्रिटेन को निर्यात कर दिया जाता था, जिसके लिए भारत को कोई वास्तविक प्रतिफल नहीं मिलता था। अंग्रेजों के शासनकाल में भारत में आर्थिक दोहन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? दादा भाई नौरोजी के द्वारा। निकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? दादा भाई नौरोजी के द्वारा। अब इसमें सत्य कथन दिए गए हैं कि ब्रिटिश काल में सामान्यतः भारत का व्यापार संतुलन अनुकूल था, धन की निकासी स्वरूप अप्रतिफलित निर्यात होता था। भारत में उपनिवेशवाद का आर्थिक आलोचक कौन थे? दादा भाई नौरोजी, जी सुब्रमण्यम अय्यर, आर सी दत्त इसमें उपनिवेशवाद के आर्थिक आलोचक थे। अब आता है कि Bal Gangadhar Tilak, R C Dutt, M G Ranade, Sir Syed Ahmad Khan में से दादा भाई नौरोजी के उत्सारण सिद्धांत या ड्रेन थ्योरी में विश्वास कौन नहीं करता था? तो इसमें सर सैयद अहमद खां जो थे वह इनके ड्रेन ऑफ थ्योरी में विश्वास नहीं करते थे। Poverty and un British rule of India नामक पुस्तक का प्रकाशन उन्नीस सौ एक ईस्वी में हुआ था। Poverty and the un British rule of India नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? दादा भाई नौरोजी के द्वारा। फिर आता है ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन में चुने गए दादा भाई नौरोजी प्रथम भारतीय थे जिन्होंने इस दल पर टिकट पर चुनाव लड़ा था, उदारवादी दल पर। दादा भाई नौरोजी की भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को सर्वाधिक प्रभावी then थी कि उन्होंने इस बात को अभिव्यक्त किया कि ब्रिटेन भारत का आर्थिक शोषण कर रहा है। अब आता है कि भारत में ब्रिटिश आर्थिक नीति घिनौनी यह विचार व्यक्त किया गया था कार्ल मार्क्स के द्वारा। ब्रिटिश शासन के समय अर्थव्यवस्था को खोखला करने, इकोनॉमिक ड्रेन के सिद्धांत के बारे में पुस्तक लिखे थे दादा भाई नौरोजी। अनुद्योगीकरण के संदर्भ में सत्य कथन दिए गए कि यह प्रक्रिया अठारह सौ तेरह में प्रारंभ हुई। ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार की समाप्ति ने इस प्रक्रिया को तेज किया हुआ था। अब आता है कि दक्षिण भारत में सिंचाई व्यवस्था के अग्रदूत माने जाते हैं वह sir Arthur Cotton. East India Company के भारतीय एजेंट कौन थे? बेनियान या बनिया। आर्थिक तौर पर उन्नीसवीं शताब्दी में भारत पर अंग्रेजी शासन का एक परिणाम था भारतीय कृषि का वाणिज्यीकरण। वह कथन जिसने औद्योगिक क्रांति के द्वारा उन्नीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में भारत पर पड़े प्रभाव की सही व्याख्या की कि भारतीय दस्तकारी उद्योग नष्ट हो गए थे, तो ये सही व्याख्या थी। अब आता है पत्रिकाएं और उनके लेखक के बारे में। पत्रिकाएं और उनके लेखक के संदर्भ में जानते हैं, जिसमें सबसे पहले तो सुमेलित आती है कि अबुल कलाम आज़ाद की जो पुस्तक है वह India wings freedom, Annie Besant की न्यू इंडिया, बाल गंगाधर तिलक की केसरी, महात्मा गांधी की हिंद स्वराज। अब और अन्य पुस्तकें आती हैं कि बापू माई मदर शीर्ष संस्मरण लिखा हुआ है मनु बहन के द्वारा। गीता रहस्य नामक ग्रंथ लिखा गया है बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। अरविंद घोष ने लिखा है the life divine, the rise and growth of economic nationalism in India पुस्तक के लेखक कौन है? बिपिन चंद्र। अस्पृश्य समुदाय के लोगों को लक्षित कर प्रथम मासिक पत्रिका बिटाल विध्वंसक प्रकाशित की गई है गोपाल बाबा वलंगकर के द्वारा। फिर आता है कि उन्नीसवीं शताब्दी का प्रथम इतिहासकार जिसने राजस्थान की सामंतवादी व्यवस्था के बारे में लिखा है कि वह थी कर्नल जेम्स टॉड। फिर आता है कि अनहैप्पी इंडिया किसकी पुस्तक है? लाला हरदयाल, लाला लाजपत राय की। दुर्गेश नंदिनी बंकिम चंद्र चटर्जी की। Poverty and un British rule of India Dada Bhai Naoroji की पुस्तक है। फिर आता है Laurie Collins and Dominic Lapierre किसकी पुस्तक है? Freedom at midnight. Durgadas की पुस्तक आती है India from Curzon to Nehru and adopt and after. फिर आता है रफीक जकारिया की जो बुक, बुक आती है the man who divided India. और भी अन्य सुमेलित दिए गए हैं। किरन्स एंड रुइंस जो पुस्तक के लेखक हैं सुनील गावस्कर, यंग इंडिया के लेखक महात्मा गांधी, न्यू इंडिया के एनी बेसेंट। वैलेंटाइंस रोल किससे संबंधित है? इंडियन अर्नेस्ट से। Subhash Chandra book, Subhash Chandra Bose the Indian struggle, V D Savarkar Indian war of independence इनकी प्रमुख किताब है। फिर आते हैं सुरेंद्रनाथ बनर्जी। सुरेंद्रनाथ बनर्जी की किताब रही है a nation in the making, Lala Lajpat Rai की ऑटोबायोग्राफिकल राइटिंग आत्मचरितात्मक रचनाएं, जवाहरलाल नेहरू की किताब डिस्कवरी ऑफ इंडिया। फिर आती हैं और भी सुमेलित किताबें कि history of the freedom movement in India Tarachand की है, history of the freedom movement in Bihar K K Dutta की है। फिर आता है आनंद बंड आनंद मठ बंकिम चंद्र चटर्जी की, प्रीसेप्ट ऑफ जीसस राजा राम मोहन राय की, अवर इंडियन मुसलमान्स यह डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की ये प्रमुख किताबें हैं। अब आता है हमारा नेक्स्ट, जिसमें आती है आर सी मजूमदार की जो किताब है वह आती है the sepoy mutiny and revolt of अठारह सौ सत्तावन। रुद्रांगु मुखर्जी की किताब आती है अवध इन रिवोल्ट अठारह सौ सत्तावन से अंठावन। एस बी चौधरी की जो बुक आती है civil rebellions in the Indian mutiny अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ उनसठ में। अब इसमें सही सुमेलित बताना है कि ह्यूगो टोए स्प्रिंगिंग टाइगर की बुक है, Philip Talbot American witness to India's partitions की ये किताब है। स्प्रिंगिंग टाइगर की पुस्तक की जीवनी के लेखक कौन है? सुभाष चंद्र बोस। फिर आते हैं सही सुमेलित में आता है कि भगत सिंह के इसके द्वारा कौन सी किताब लिखी गई है? In introduction to the dreamland और सचिन नाथ सान्याल के द्वारा बंदी जीवन, भगत सिंह द्वारा मैं अनिश्वरवादी क्यों हूँ, यह किताब लिखी गई है। अब आते हैं और अन्य लेखक, श्यामजी कृष्ण वर्मा के द्वारा द इंडियन सोशलिस्ट की किताब लिखी गई, सचिन नाथ सान्याल के द्वारा बंदी जीवन, लारा रामशरण दास के द्वारा द ड्रीमलैंड और भगवती चरण वोरा के द्वारा द फिलोसफी ऑफ बम किताब लिखी गई है। अनहाइलेशन ऑफ कास्ट के लेखक कौन है? Doctor B R Ambedkar. इसमें सही सुमेलित बताया गया है कि लुई फिशर, लुई फिशर के लेखक the life of Mahatma Gandhi, Frank Morris के द्वारा जवाहरलाल नेहरू ए बायोग्राफी लिखी गई और राजेंद्र प्रसाद के पर इंडिया डिवाइडेंट ये किताब लिखी गई है। अब आता है guilt man of India India's partition पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के द्वारा। इसमें सही सुमेलित दिया गया है H B Hodson the great divide Jawaharlal Nehru glimpse of the world history इनकी एक दूसरे से सुमेलित है। अब आता है बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा चटर्जी के द्वारा आनंद मठ लिखा गया है। माइकल मधुसूदन दत्त कैप्टिव लेडी के द्वारा, रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा गौरा गोरा और सरोजिनी नायडू के द्वारा द ब्रोकन विंग्स, इनकी ये प्रमुख किताब है। गीतांजलि का अंग्रेजी संस्करण कब प्रकाशित हुआ था? 1912 ईस्वी में। राम मनोहर लोहिया ने द व्हील्स ऑफ history किताब लिखी हुई है। महात्मा गांधी ने ब्रिटिश पार्लियामेंट को बांझ और वेश्या कहा है हिंद स्वराज में। इंडिया फॉर इंडियंस के लेखक कौन है? C R Das. Gokhale my political guru पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? महात्मा गांधी के द्वारा। फिर आता है कि दिलीप मुखर्जी किससे संबंधित है? टेररिस्ट से, इनकी किताब से। महात्मा गांधी की जो किताब है by my experiment with truth, इनकी प्रमुख किताब है। फिर आता है सही सुमेलित में कि DP Mishra living in era इससे संबंधित है। फिर आता है आपका नेक्स्ट की प्रसिद्ध पुस्तक फाउंडेशन ऑफ इंडियन कल्चर के लेखक कौन है? श्री अरविंद। बहुविवाह नामक पुस्तक लिखी है ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। बंकिम चंद्र किससे संबंधित है? देवी चौधरानी, इनकी प्रमुख किताब है। दीनबंधु मित्र की नील दर्पण, प्रेमचंद की शतरंज के खिलाड़ी हैं, ये प्रमुख उपन्यास है। फिर आता है चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन है? देवकीनंदन खत्री। और इसमें लेखक और पुस्तक दी गई जिसमें अमृतलाल नगर, अमृत और विष इनकी किताब है। सुमित्रा नंदन पंत की किताब है चिदम्बरा। फिर आती शरद चंद्र चटर्जी की जो किताब आती है देवदास, जयदेव की किताब गीत गोविंद आती है। फिर आता है प्रसिद्ध पुस्तक में दास कैपिटल द्वारा लिखी गई है, कार्ल मार्क्स के द्वारा दास कैपिटल लिखी गई है। एम एन राय की उत्प्रवासी साम्यवादी पत्रिका बेंगार्ड के द्वारा लिखी गई। गीतांजलि, आनंद मठ, सत्यार्थ प्रकाश, गीता रहस्य पुस्तकों में से वह पुस्तक जिसका संबंध भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के विकास से जोड़ा गया है उसमें आनंद मठ आता है। बंगाली देशभक्ति की बाइबल मानी जाती है आनंद मठ। स्वतंत्रता संग्राम के समय लिखी गई सखाराव गणेश देवस्कर पुस्तक देसिर कथा के संदर्भ में सत्य कथन है कि इस पुस्तक ने औपनिवेशिक राज्य द्वारा मस्तिष्क की सम्मोहक विषय के विरोध में चेतावनी दी और इस पुस्तक की नए स्वदेशी नुक्कड़ नाटकों और लोकगीतों को प्रेरित किया हुआ था। अब आता है आनंद मठ के बारे में कि वंदे भारत वंदे मातरम का गीत जिसने अपनी आज़ादी की लड़ाई में भारत में देश सपू भक्त सपूतों की बड़ी प्रेरणा प्रदान की अंकित है, ये आनंद मठ में यह अंकित किया गया। अब आता है क्रांतिकारी रचना चेतावनी राजचूंडिया की रचयिता कौन है? केसरी सिंह बारहट। महात्मा गांधी ने अपनी आत्मकथा मूल रूप में लिखी है गुजराती में। हिंद स्वराज महात्मा गांधी द्वारा लिखी गई गुजराती में। एम के गांधी ने हिंद स्वराज लिखी है वर्ष 1909 में। भारतेंदु हरिश्चंद्र की प्रसिद्ध कृति जो है भारत दुर्दशा। अंधेर नगरी चौपट राजा नाटक के लेखक भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। सुब्रमण्यम भारती कवि तमिल का भाषा में लिखी है। भारत भारती के लेखक मैथिली शरण गुप्त है। फिर आता है आपका नेक्स्ट की राष्ट्र कवि की उपाधि अपनी साहित्यिक कृतियों द्वारा भारतीय स्वतंत्रता संग्राम हेतु प्राप्त हुई है मैथिली शरण गुप्त को। इसमें सही कथन दिए गए हैं कि नील दर्पण नील की खेती करने वाले किसानों के शोषण पर आधारित एक नाटक है। घासीराम कोतवाल नामक नाटक के लेखक का नाम विजय तेंदुलकर है और उर्दू रंगमंच, फारसी थिएटर और बहुत अधिक आधारित हुआ करता था। तो इसके संदर्भ में ये प्रमुख कथन दिए गए जो कि सही है। अब आता है कि संघर्ष के ओर पुस्तक के लेखक कौन है? जयप्रकाश नारायण। प्रिजन डायरी पुस्तक के लेखक जयप्रकाश नारायण। आ पैसेज टू इंडिया पुस्तक के लेखक ई एम फोरस्टर है। इंडियाज स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस पुस्तक के लेखक बिपिन चंद्र पाल है, बिपिन चंद्र है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट कि the rising a growth economic nationalism in India के लेखक कौन है? बिपिन चंद्र। फिर आते हैं Indian national movement the long term dynamics के लेखक बिपिन चंद्र हैं। Out of print newspapers journalism and the business of news in the digital age नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Professor George Brock. Mother India पुस्तक के लेखक कैथरीन मेयो द्वारा लिखी गई है मदर इंडिया। फिर आता है कि the first Indian war of independence का लेखक कौन है? विनायक दामोदर सावरकर। साधना के जो लेखक है रविन्द्रनाथ टैगोर। झंडा गीत लिखा हुआ है श्यामलाल पार्षद ने। राष्ट्रभक्ति गीत ए मेरे वतन के लोगों ने लिखा गया है प्रदीप द्वारा। कवि इकबाल जिन्होंने सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान लिखा संबंधित है पंजाब से। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, यह पंक्ति अपनी रचना लिखी है मोहम्मद इकबाल के द्वारा। फिर आता है कि ब्रिटिश उपनिवेशवाद के विरुद्ध भोजपुरी में लोकप्रिय कविता फिरंगिया लिखने वाले कवि का नाम क्या है? मनोरंजन प्रसाद है। मैं अनिश्वरवादी क्यों हूँ शीर्षक की पुस्तिका लिखी गई है भगत सिंह के द्वारा। भारत के स्वदेशी आंदोलन के दौरान लिखे गए गीत अमार सोनार बांग्ला ने बांग्लादेश को उनके स्वतंत्रता संग्राम में प्रोत्साहित किया और उनके बांग्लादेश से राष्ट्रीय गान के रूप में अपनाया। यह गीत किसके द्वारा लिखा गया? रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। फिर आता है जनगण मन की रचना किसके द्वारा की गई है? रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक कविता का संग्रह की रचयिता कौन है? सरोजनी नायडू। अंग्रेजी में अनुदित प्राचीन भारतीय धार्मिक गीति काव्य सॉन्ग फ्रॉम प्रिजन से संबंधित है मोहनदास करमचंद गांधी से। Landmarks in Indian constitution and national development नामक पुस्तक के लेखक कौन है? गुरुमुख निहाल सिंह। कांग्रेस प्रेसिडेंशियल एड्रेसेस के संपादक कौन है? जी एन नटेशन। फिर आता है पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया लिखी है अहमदनगर फोर्ट जेल में। Mountbatten and the partition of India पुस्तक के लेखक कौन है? Laurie Collins and Dominic Lapierre. Journey through the kingdom of Awadh in year अठारह सौ उनचास से पचास रिपोर्ट लिखी गई है डब्ल्यू एच स्लीमैन द्वारा। इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस अठारह सौ सत्तावन के लेखक बी डी सावरकर है। इसमें डायरेक्ट सुमेलित है कि रोमेश चंद्र दत्त की जो किताब है the socialist history of India under early British rule, John और मैकलेन की किताब है Indian nationalism and early Congress, Birendra Nath Ganguly की है Indian economist thought nineteen century perspectives, फिर बिपिन चंद्र की है the rising and growth of economic nationalism and India. इसके संदर्भ में प्रमुख सुमेलित हैं।
फिर आता है आपका नेक्स्ट कि प्लान इकोनॉमी फॉर इंडिया के जो लेखक है एम विश्वेश्वरैया है। फिर आता है to the roots of ancient India के लेखक डब्ल्यू ए फेयर सर्विस है। पुस्तक जो कि भारत की दूसरी स्वतंत्रता के लेखक एम जी देवसहायम है। फिर इसमें सही सुमेले दिए गए हैं। प्रिय प्रवास की जो किताब है जिसके अंतर्गत अयोध्या प्रसाद से हैं, उपाध्याय हरीश ओध है। गबन के लेखक प्रेमचंद्र हैं। एटर्नल इंडिया के लेखक इंदिरा गांधी और शाहनामा के लेखक जो है वह फिरदौस है। फिर आता है कि autobiography of an unknown Indian, इसके लेखक नीरज सी चौधरी हैं। India a wounded civilisation B S Naipaul. Confession of a lover Mulk Raj Anand की है। The English teacher R K Narayan की ये किताब है। फिर आता है प्लानिंग प्लानिंग एंड the poor नामक पुस्तक के लेखक या रचयिता है B S Minhas. The problems of the year और ऑफ the four east नामक पुस्तक के लेखक कर्जन है। The untold story के लेखक जनरल कॉल हैं, इसके प्रमुख लेखक हैं। फिर आता है द प्रसिद्ध पुस्तक द अल्फ़ाबेट के लेखक कौन है? David Dellinger. The gallery of Rascals पुस्तक के लेखक रस्किन बॉन्ड है। The proud proudest day पुस्तक के लेखक एंथोनी रीड तथा डेविड फिशर हैं। एस पी चौधरी के लेखक civil rebellion in the Indian mutiny अठारह सौ सत्तावन से उनसठ है। अशोक मेहता की जो बुक है वह द ग्रेट रिबेलियन इनकी प्रमुख किताब है। अब आते हैं और भी अन्य सुमेलित हैं कि माई म्यूजिक माई लाइफ रविशंकर की, आधा गांव राही मासूम रजा की, राधा रमाकांत रथ की, द पिलफेरर लक्ष्मण गायकवाड़ की बुक है। फिर आता है बाकी इतिहास जो है वह बादल सरकार की है। गीत सीता स्वयंवर विष्णुदास भावे, यायाति विष्णु सखाराम खांडेकर, गिद्ध जो है वह जब्बार पटेल की है। शशि थरूर के द्वारा सो बिजनेस लिखा गया, अमिताभ बच्चन के द्वारा circle circle of reason, Anita Desai के द्वारा क्लियर लाइट ऑफ डे। फिर आता है विक्रम चंद्र के द्वारा love and logging in Bombay, घर और अदालत लीला सेठ के द्वारा, झोपड़ी से राष्ट्रपति भवन तक महेंद्र कुल श्रेष्ठ के द्वारा लिखी गई, इमर्जिंग इंडिया नंदन नीलेकणी के द्वारा, journey to journey through Babudom and Netaland T R Subrahmanyam की ये प्रमुख किताब है। फिर आते हैं आपके नेक्स्ट गोदान और गबन जिसने दोनों ही रचनाएं लिखी वह कौन है? मुंशी प्रेमचंद। निर्मला के लेखक मुंशी प्रेमचंद, सोज ए वतन के लेखक मुंशी प्रेमचंद, मालगुडी डेज के रचनाकार आर के नारायण है। हैंस क्रिश्चियन एंडरसन की रचना में किसके द्वारा की गई? परियों की कहानियों के संदर्भ में यह रचना की गई है। फिर आता है मणिशंकर अय्यर की जो संबंधित है द पाकिस्तान पेपर से, Savita Pandey the future of NPT से, Philip Dyer the two path The path to power सत्रह सौ उनसठ से सत्रह सौ निन्यानवे। The golden gate के रचयिता कौन है? विक्रम सेठ। लखनऊ बॉय शीर्षक से अपनी आत्मकथा लिखी है विनोद मेहता ने। साइलेंट स्प्रिंग के लेखक रसेल कार्सन है। The satanic versus लिखी हुई है सलमान रश्दी के द्वारा। फिर आता है two year and maths and twenty eight night के लेखक कौन है? सलमान रश्दी। नेमसेक पुस्तक के लेखक झुम्पा लाहिड़ी है। The road ahead नामक पुस्तक के लेखक बिल गेट्स है। मानस के हंस के लेखक अमृत लाल नागर है। सुमित्रानंदन पंत के विख्यात एक छायावादी कवि के रूप में है। डायना ए ट्रिब्यूट के लेखक जूलिया डेलानो है। हैरी पॉटर उपन्यास के में कार्नेलियस फज है, जादू का मंत्री। फिर आता है स्वर्गीय हरिवंश राय बच्चन की कविताओं का सही क्रम क्या है? मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश। मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश। पुस्तक bullet for bullet my life as a police officer के लेखक कौन है? जूलियस रिबेलो। पुस्तक romancing with life in autobiography किसकी द्वारा, किसकी ऑटोबायोग्राफी है? देवानंद की। यह सही सुमेलित बताया गया है। The struggle is my life यह किसका है? नेल्सन मंडेला का। The struggle and the triumph यह लेक वालेसा का। Friends and foes Sheikh Mujibur Rahman. C rebirth जो है लियोनिद ब्रेजनेव की है, ब्रेजनेव के है। फिर आता है प्राइस ऑफ पार्टीशन के लेखक कौन है? रफीक जकारिया। इंडियाज 2020 के APJ Abdul Kalam. Pathology of corruption S S Gill. Ulysses के हैं जेम्स जायस। फिर और भी सुमेलित हैं। डब्ल्यू सी स्मिथ किससे संबंधित है? Modern Islam in India. Khalid bin Said Pakistan the formative से। Moin, Moin Shakir Khilafat to partition. Peter Hardy the Muslim of British India से संबंधित है। तो ये प्रमुख किताबें हैं। और भी अन्य किताबें आती हैं जैसे हार्ट ऑफ एशिया पुस्तक के लेखक मार्क टूली है। लज्जा पुस्तक के लेखक तस्लीमा नसरीन है। पुस्तक nineteen eighty four, nineteen eighty four लिखी गई है जॉर्ज ऑरवेल द्वारा। अंग्रेजी उपन्यास the God of small thing Arundhati Roy के द्वारा लिखा गया। मृगनयनी के लेखक वृंदालाल वर्मा है। फिर आती है इंद्रावती, इंद्रावती, पद्मावती, मधुमालती तथा मृगावती में हिंदी रचनाओं में से पहले लिखी गई है। मृगावती को सबसे पहले लिखा गया है। इन इक्वल म्यूजिक लिखी गई है विक्रम सेठ के द्वारा। बिखरे मोती के रचयिता सुभद्रा कुमारी चौहान है। नौकर की कमीज के लेखक विनोद कुमार शुक्ल है। उपन्यास डेविड कॉपरफील्ड की रचयिता चार्ल्स डिकिंग है। दी प्राउडेस्ट डे नामक पुस्तक की कहानी भारत की स्वतंत्रता से संबंधित है। तस्लीमा नसरीन के लेखक कौन है? लज्जा, उत्तल हवाएं, हवा, अमार माया बेला, ये तस्मी, तस्लीमा नसरीन ये लेखिका है जिनके द्वारा लज्जा, उतल हवाएं, अमार माया बेला एक प्रमुख किताबें लिखी गई हैं। और भी अन्य सुमेलित हैं। Half a life B S Naipaul के द्वारा, worshipping false god Arun Shourie के द्वारा, अग्नि की उड़ान एपीजे अब्दुल कलाम, जीत आपकी शिव खेड़ा के द्वारा लिखी गई है। और भी आते हैं Gandhian constitution for Indian Shriman Narayan के द्वारा, the Republic of India Alan Gladhead के द्वारा, the white umbrella D Mackenzie Brown, the political of India Paul R Bross, पॉल और बोरोस के द्वारा यह लिखी गई है। कामायनी की रचयिता कौन है? Jaishankar Prasad. Geographical factors in India history पुस्तक के लेखक के एम पणिक्कर हैं। बैगा नामक किताब लिखी गई बैरियर एल्वा एल्विन के द्वारा। शरद चंद्र का लिखा उपन्यास है चरित्रहीन, श्रीकांत शेष प्रश्न है। खुशवंत सिंह द्वारा लिखी गई आत्मकथा कौन सी है? Truth love and the little Maris. फिर आता है new dimensions of India's foreign policy पुस्तक के लेखक कौन है? एपीजे वाजपेयी, अटल बिहारी वाजपेयी है। फिर आता है इग्नाइटेड माइंड के लेखक APJ Abdul Kalam. The post of American world नामक पुस्तक के लेखक फरीद जकारिया है। द पुस्तक the story of integration of Indian status लिखी है बीपी मेनन ने। अयोध्या 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे नामक पुस्तक लिखी है पीवी नरसिम्हा राव के द्वारा यह किताब लिखी गई है। अब आता है और इसमें सुमेलित बताए गए हैं B S Naipaul in the in a free state से संबंधित है। Salman Rushdie midnight children, Paul Scott staring on से, J G Farrell the siege of Krishnapur से संबंधित है। अब आता है आर एन त्रिवेदी की किताब a world of all human right Soli J Sorabjee of fetishist पुस्तक के लेखक आर एन त्रिवेदी हैं। अब आता है autography autobiography of madam Curie Hindi का अनुवाद है, लाल बहादुर शास्त्री ने लिखी है। शुभ हे आज़ादी नामक कविता लिखी है फैज अहमद फैज ने। एलिजाबेथ होली नामक जानी जाती है हिमालय के अभियान की लेखिका के रूप में। फिर आता है आपका इन कस्टडी अनीता देसाई के द्वारा लिखी गई, सी ऑफ पॉपीज अमिताभ घोष के द्वारा, द ऑगमेंटेशन इंडियन अमृत अमर्त्य सेन के द्वारा, अनएकस्टर्ड अर्थ झुम्पा लाहिड़ी के द्वारा, the audacity audacity of hope पुस्तक के लेखक बराक ओबामा है। पॉलिटिक्स इन इंडिया पुस्तक की रचयिता रचयिता रजनी कोठारी है। परवेज मुशर्रफ की जीवन कथा in the line of fire के लेखक कौन है? हुमायूं गौहर इसके लेखक है। फिर आता है इसमें सही सुमेलित दिखाया गया मुंशी इंसा अल्लाह खां उदयभान चरित की, बाबू देवकीनंदन खत्री काजर की कोठरी, पंडित प्रताप नारायण मिश्र हठी हमीर, जयशंकर प्रसाद कंकाल इनकी प्रमुख किताबें हैं। अब आता है अंधा युग के लेखक धर्मवीर भारती। अपने समय की चर्चित उपन्यास छीनी छीनी बीनी चंदरिया के लेखक कौन है? अब्दुल बिस्मिल्लाह है। फिर आता है सर्वोदय योजना की रूपरेखा तैयार करने में सम्मिलित थे जयप्रकाश नारायण। अब आती है कवित्री पुस्तक के लेखक, जिसमें कवित्री और पुस्तक दी गई है, इसमें सही सुमेलित हैं, जिसमें कवित्री आती है दयाबाई जिनकी पुस्तक है विनय मलिका, सहजोबाई जिसकी पुस्तक आती है सहज प्रकाश, सोन कुमारी जिसकी पुस्तक आती है स्वर्ण बेली की कविता, गंगाबाई जिसकी कविता पुस्तक आती है गंगाबाई के पद आते हैं। अब आता है from dependence to self reliance पुस्तक के लेखक कौन है? बिमल जालन। पुस्तक वन डे वंडर्स के लेखक सुनील गावस्कर। और इसमें लेखक और ग्रंथ दिए गए जैसे कपिल देव के द्वारा क्रिकेट माई स्टाइल लिखा गया, हिलेरी क्लिंटन के द्वारा लिविंग history, फिर आता है आर्थर कैंप के द्वारा myth of Mahatma, Neville Chamberlain के द्वारा the struggle of peace यह प्रमुख ग्रंथ लिखा गया है। अब आता है यहाँ पर प्रमुख पुस्तकें हमारी फिनिश होती हैं। अब आता है हमारा राष्ट्रीय आंदोलन से रिलेटेड प्रश्न। राष्ट्रीय आंदोलन से रिलेटेड कौन कौन से टॉपिक हैं? उसमें सबसे पहला टॉपिक आता है आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संदर्भ में सबसे पहले तो पढ़ते हैं कि इसमें आता है कि अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूस से चलने वाली एनफील्ड राइफल एनफील्ड राइफल को शामिल किया गया था दिसंबर अठारह सौ छप्पन में। फिर आता है भारत में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तात्कालिक कारण क्या था कि अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह। मंगल पांडे की घटना हुई थी बैरकपुर में। फिर आता है मंगल पांडे सिपाही थे, कहाँ के सिपाही थे? चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने साहब ए आलम बहादुर का खिताब जीता था, खिताब दिया था वक्त खां को। फिर आता है अठारह सौ क्रांति, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का मुख्य कारण था ब्रिटिश साम्राज्य की नीति। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम मेरठ से प्रारंभ हुई। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना थी कि मेरठ की तीसरी केविल, कैवेलरी रेजिमेंट के लिए सैनिकों द्वारा चर्बी युक्त कारतूसों को छूने से इनकार कर दिया गया था। फिर आता है आपका कि अठारह सौ सत्तावन की स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक था कमल और रोटी। अठारह सौ सत्तावन के संग्राम में झांसी, मेरठ, दिल्ली और तथा कानपुर केंद्रों में से सबसे पहले अंग्रेजों ने पुनः अधिकृत किया था दिल्ली को। अठारह सौ सत्तावन की स्वाधीनता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली कौन सी है? वाराणसी। अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह के नेता कौन थे? खान बहादुर। महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि स्थल ग्वालियर में है और रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध का सामना करना पड़ा ह्यूरोज का। फिर आता है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लखनऊ में किनके नेतृत्व में आगे बढ़ा और वह थी बेगम हजरत महल। फिर आता है कि वह महिला जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया वह बेगम हजरत महल थी। इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन की संग्राम के नेता मौलवी लियाकत अली रहे हैं। फिर आता है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह और स्थान और विद्रोह का प्रारंभ बताया गया। लखनऊ में यह विद्रोह कब हुआ था? तीस मई अठारह सौ सत्तावन को। झांसी में जून अठारह सौ सत्तावन को, मेरठ में दस मई अठारह सौ सत्तावन को और बैरकपुर में उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को यह विद्रोह हुआ था। अब आता है अठारह सौ सत्तावन में संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या अवध से थी। नाना साहब के कमांडर इन चीफ कौन थे? तात्या टोपे नाना साहब के कमांडर इन चीफ थे। फिर आता है अजीमुल्लाह खां सलाहकार थे नाना साहब के। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में नाना साहब कुंवर से खान बहादुर खान, तात्या टोपे में से वह जिसमें ने उनके मित्र से धोखा दिया तथा अंग्रेजों द्वारा बंदी बना लिया गया, फिर मार दिया गया। तो यह तात्या टोपे को ऐसा किया गया था, इनके साथ ऐसा किया गया था। अब आता है आपका कि अठारह के क्रांतिकारियों में से वह क्रांतिकारी जिसका वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था वह कौन थे? तात्या टोपे। कुंवर सिंह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में एक प्रमुख नायक थे, वह संबंधित थे संबंधित थे बिहार से। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कुंवर सिंह अंग्रेजों के खिलाफ शामिल हुए आरा में। पटना के अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के नेता राजपूत कुंवर सिंह थे। असम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता दीवान मनीराम दत्त थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह बिहार में पंद्रह जुलाई अठारह सौ सत्तावन से बीस जनवरी अठारह सौ अंठावन तक केंद्र था जगदीशपुर का। जगदीशपुर का वह व्यक्ति जिसने अठारह सौ सत्तावन में विप्लव में क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया वह कुंवर सिंह थे। जगदीशपुर के राजा कौन थे? कुंवर सिंह। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों व जोधपुर की सेना को पराजित करने वाला कौन था? आओ आउवा के ठाकुर कुशल सिंह थे, जिन्होंने अंग्रेजों तथा जोधपुर की संयुक्त सेना को पराजित किया हुआ था। अब आता है अजमेर, जयपुर, नीमच, आउवा में से राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था। जयपुर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था। चंद्रशेखर आजाद, रामप्रसाद बिस्मिल, शहादत खान और माखनलाल चतुर्वेदी में से अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों से संघर्ष किया शहादत खान ने। फिर आता है मौलवी अहमदुल्ला साहेब, मौलवी इदादुल्लाह, मौलाना फजल हक खैराबादी, नवाब लियाकत अली में से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन कौन था? मौलवी अहमदुल्लाह साहेब इनका प्रमुख कट्टर था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को देखने वाले उर्दू कवि कौन थे? मिर्जा गालिब। सुप्रसिद्ध उर्दू शायर मिर्जा गालिब का मूल निवास स्थान कौन सा था? आगरा। फिर आता है आज़ादी की पहली लड़ाई अठारह सौ सत्तावन में, अठारह सौ सत्तावन में आज़ादी की पहली लड़ाई में भाग नहीं लिया था भगत सिंह ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बेगम हजरत महल, कुंवर सिंह, उधम सिंह तथा मौलवी अहमदुल्लाह में से संबंधित नहीं थे उधम सिंह। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों का सर्वाधिक सहायता करने वाला राजवंश कौन था? ग्वालियर की सिंधिया। भारत में शिक्षित मध्य वर्ग है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से तटस्थता बनाए रखी थी। खेतीहर मजदूर, साहूकार, कृषक तथा जमींदार वर्गों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह ने भाग नहीं लिया। किसने? साहूकार तथा जमींदार ने। झांसी, चित्तौड़, जगदीशपुर तथा लखनऊ में से वह क्षेत्र जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं हुआ था वह चित्तौड़ था। बिहार के दानापुर, पटना, आरा, मुजफ्फरपुर, मुंगेर में से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में से अप्रभावित भाग था मुंगेर। फिर इसमें सही सुमेलित बताना है कि वक्त खां ने कहाँ विद्रोह से संबंधित थे? दिल्ली से। मौलवी अहमद, अहमदुल्ला अवध से, कुंवर सिंह आरा से, नाना साहब कानपुर से संबंधित थे और बेगम जीनत महल दिल्ली से संबंधित रही थी। अब आता है हमारा नेक्स्ट, जिसके अंतर्गत आता है इसमें कि कौन से स्थान से कौन से संबंधित थे। झांसी से रानी लक्ष्मीबाई, लखनऊ से बेगम हजरत महल, कानपुर से अजीमुल्लाह खां, फैजाबाद से मौलवी अहमद शाह, मौलवी अहमदुल्लाह शामिल थे। फिर आता है इसके अंतर्गत कि क्रांतिकारियों के नाम और स्थान दिए गए कि नाना साहब कानपुर से, नवाब हामिद अली खान दिल्ली से, मौलवी अहमदुल्लाह लखनऊ से, मनीराम दीवान असम से संबंधित हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Canning. अठारह सौ सत्तावन के समय बैरकपुर में ब्रिटिश कमांडिंग ऑफिसर था जॉन बेनेट हेर से। अठारह सौ सत्तावन में इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था लॉर्ड कैनिंग ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री विस्काउंट पामर्स्टन थे। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः असफल रहा। किसके द्वारा असफल रहा? कि किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी के कारण। अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम असफल रहा क्योंकि भारतीय सिपाहियों में उद्देश्य की एकता की कमी थी और प्राय भारतीय राजाओं ने ब्रिटिश सरकार का साथ दिया। ब्रिटिश सिपाही कहीं उन्हें सज्जित और तथा संगठित थे। अब आता है कि अंग्रेज राजपूत राज्यों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने में सफल रहे क्योंकि उन्होंने स्थानीय शासकों ने क्रांतिकारियों का साथ नहीं दिया। जन general general John Nicholson, general Neill, major general Havelock तथा सर हेनरी लॉरेंस में से वह ब्रिटिश अधिकारी जिन्होंने लखनऊ में अपना जीवन खोया था। इसमें थे general Neill, major general Havelock और सर हेनरी लॉरेंस ने अपना लखनऊ में जीवन खोया हुआ था। अब इसमें कथन और कारण दिए गए हैं जिसमें दोनों ही कथन सत्य हैं और ये दोनों का स्पष्टीकरण भी है कि अठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम ब्रिटिश सरकार से स्वतंत्रता प्राप्त करने में असफल रहा और कारण आता है कि बहादुर शाह जफर के नेतृत्व में जनसहयोग नहीं मिला था और अधिकांश महत्वपूर्ण रियासतों के शासकों ने उनके शासन को साथ देने से कतरा गए थे। तो ये कथन और कारण दोनों ही इसके सही हैं। अब आता है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में एक षड्यंत्र की संज्ञा दी गई। सर जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने एक षड्यंत्र की संज्ञा दी। फिर आता है वह आधुनिक भारतीय इतिहासकार जिसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था, वह बी डी सावरकर ने। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार कौन था? एस एन सेन वह भारतीय इतिहासकार रहे। फिर आता है आपका कि भारतीय भाषा में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के कारणों पर लिखने वाला प्रथम भारतीय था सैयद अहमद खां। तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना प्रथम थी, ना राष्ट्रीय थी, ना ही स्वतंत्रता संग्राम था। यह कथन किसका था? आर सी मजूमदार का था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में सही अवधारणा है कि इन्होंने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की शासन प्रणाली को मृतप्राय बना मृतप्राय बना दिया था। फिर आता है महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने की घोषणा कब की थी? एक नवंबर अठारह को। सामग्री विक्टोरिया ने अठारह सौ अट्ठावन की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीज़ें दिए जाने का आश्वासन दिया और वह आश्वासन जिसे ब्रिटिश शासन ने पूरा किया, वह रियासतों को हड़पने की नीति को समाप्त कर दी जाएगी, यह आश्वासन दिया गया था। फिर आता है कि महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा अठारह सौ अट्ठावन का उद्देश्य क्या था कि उन्होंने भारतीय राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाने की किसी भी विचार को परित्याग परित्याग करना तथा भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत रखना इसमें शामिल किया। इनका ये प्रमुख उद्देश्य था। फिर आता है पब्लिक सर्विस आयोग, पील आयोग, हंटर आयोग और साइमन कमीशन में से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद भारतीय फौज के नौ संगठन में संबंधित है, वह पील आयोग था। फिर आता है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों का चयन किया गोरखा, सिख तथा पंजाब पंजाबी उत्तर प्रांत से। अब आता है और अन्य जन्य आंदोलन के बारे में जानते हैं कि इसमें आता है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के ठीक बाद बंगाल में सन्यासी विद्रोह, संथाल विद्रोह, नील उपद्रव, पावना उपद्रव में से विप्लव हुआ, उसमें से कौन सा था? नील उपद्रव। नील दुर्दशा, नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन है? दीनबंधु मित्र। वंदे मातरम गीत लिखा गया है बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा। आनंद मठ उपन्यास की कथा वस्तु आधारित है सन्यासी विद्रोह पर। वह विद्रोह जिसका उल्लेख बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने उपन्यास आनंद मठ में करके प्रसिद्ध किया, वह सन्यासी विद्रोह था। फिर आता है मुंगेर के बरहियाताल विरोध का उद्देश्य क्या था? बकास्त भूमि की वापसी की मांग। फिर आता है लाहौर, पटना, अमृतसर, पुणे में से उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान होने वाले बहावी आंदोलन का मुख्य केंद्र कौन था? पटना था। इसके बाद आता है कूका आंदोलन का संगठित किया था गुरु राम सिंह के द्वारा। पागलपंथी विद्रोह वस्तुतः एक विद्रोह था गारो का। पागलपंथी विद्रोह की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? करम शाह के द्वारा। और फराजी विद्रोह का जो नेता था वह दद्दू मियाँ था, दूदू मियाँ इसके प्रमुख लेखक वो थे। अब आता है फराजी थे, फराजी कौन थे? हाजी शरीयतुल्लाह के अनुयायी। फराजी आंदोलन का प्रारंभ किया किया गया था हाजी शरीयतुल्लाह के द्वारा। बेलूथम्पी में अंग्रेजों के विरुद्ध आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? केरल में किया हुआ था। महाराष्ट्र में रामोशी कृषक जत्था स्थापित किया गया था वासुदेव बलवंत फड़के के द्वारा। रामोशी विद्रोह सही रूप में जिस भौगोलिक इलाके में हुआ था वह कौन सा था? पश्चिमी घाट। गडकरी विद्रोह का केंद्र था कोल्हापुर। मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाली जनजाति कौन सी थी? खोंद जनजाति। कोल विद्रोह जो कि अठारह सौ इकतीस से अठारह सौ बत्तीस ईस्वी में नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? बुद्धू और कान्हू भगत के द्वारा। बघेरा विद्रोह हुआ था बड़ौदा में। और ब्रिटिश औपनिवेशिक व्यवस्था के विरुद्ध अठारह सौ सत्तावन से पूर्व भारत के विभिन्न भागों में हुए विद्रोहों के सही घटनाक्रम है कि बंगाल का सिपाही विद्रोह सत्रह सौ चौसठ में हुआ, बेलूर का सिपाही विद्रोह अठारह सौ छह में, कच्चे का विद्रोह अठारह सौ उन्नीस से इकतीस में, कोल विद्रोह अठारह सौ इकतीस से बत्तीस में, संताल विद्रोह अठारह सौ पचपन से छप्पन ईस्वी में हुआ।
अब आता है बेलूर के विद्रोह के समय बंगाल का गवर्नर गवर्नर जनरल कौन था? Sir George Barlow. Bihar, Punjab, Sindh, Kathiawar में से वह क्षेत्र जिसमें आदिवासियों ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह किया वह बिहार था। संताल विद्रोह जो कि 1855 से छप्पन ईस्वी में इनका नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? सिद्धू कान्हू एवं भैरव चांद के द्वारा। 1855 में संथालों ने जिस अंग्रेज कमांडर को हराया वह मेजर बरो थे। 1855 ईस्वी में संथाल हूल के संदर्भ में निम्नलिखित कथन सही है कि उन्होंने भागलपुर के पास मेजर बरो संथाल में लड़ाई में हार गए और गोक्को गोडा का एक महत्वपूर्ण नेता था। संताल विद्रोह के शांत हो जाने के बाद औपनिवेशिक शासन द्वारा किए गए उपाय थे, जिसमें संथाल परगना नामक राज्य क्षेत्रों का सृजन, किसी संथाल का गैर संथाल का भूमि अंतरण करना गैर कानूनी था। फिर आता है आपका कि भील विद्रोह, कोल विद्रोह, रंपा विद्रोह, संथाल विद्रोह में से वह घटना जो महाराष्ट्र में घटित हुई, भील विद्रोह महाराष्ट्र में घटित हुआ। मेवाड़, बांगड़ और पास के क्षेत्रों में भीलों को सामाजिक सुधार के लिए लसोड़िया आंदोलन का सूत्रपात हुआ किसके द्वारा? गोविंद गुरु के द्वारा। उलगुलन विद्रोह जुड़ा था बिरसा मुंडा से। मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? बिरसा मुंडा। जिस आदिवासी नेता को जगत पिता या धरती आबा कहा जाता था वह कौन है? बिरसा मुंडा। फिर आता है आपका नेक्स्ट कि भारत में मुंडाओं ने विद्रोह किया था, कब किया हुआ था? अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ ईस्वी तक। बिरसा मुंडा को सोते हुए पकड़ा गया था तीन मार्च उन्नीस सौ ईस्वी को। बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र रांची है। जनजातीय लोगों के संदर्भ में आदिवासी शब्द का प्रयोग किया गया था ठक्कर बाबा ने, ठक्कर बाबा के द्वारा। फिर आता है कि भारत में उन्नीसवीं शताब्दी में जनजातीय विद्रोह के साझा कारण मुहैया कराने वाले तत्व हैं, जिनमें जनजातीय समुदायों की प्राचीन भूमि संबंधी व्यवस्था का संपूर्ण विदारण दिया गया है। हौज विद्रोह हुआ था 1820 से 1821 के दौरान। खैरवार आदिवासी आंदोलन अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुआ था। संबलपुर के अनेक ब्रिटिश विरोधी विद्रोहों का नेता सुरेंद्र साई था। नील विद्रोह, संथाल विद्रोह, दक्कन के दंगे, सिपाही विद्रोह का सही कालानुक्रम है कि संताल विद्रोह, सिपाही विद्रोह, नील विद्रोह और दक्कन के दंगे। फिर आता है सही सुमेलित में मोपला विद्रोह केरल में हुआ था, पावना विद्रोह बंगाल में, एका आंदोलन अवध में, बिरसा मुंडा विद्रोह झारखंड में हुआ था। 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? केरल में। सही सुमेलित घटनाएं दी गई हैं, जिसमें बैरकपुर विद्रोह नवंबर नवंबर 1824 में हुआ, बरहामपुर विद्रोह फरवरी अठारह सौ सत्तावन में, संथाल विद्रोह 1855 से छप्पन में, बेलूर विद्रोह जुलाई 1806 में, नील विद्रोह अठारह सौ उनसठ से साठ में, दक्कन कृषक दंगे 1875 ईस्वी में हुए थे। फिर और भी सुमेलित है जिसमें आंदोलन और डेट दी गई है। पावना विद्रोह 1875 से अठारह सौ पचासी, एका विद्रोह उन्नीस सौ बाईस, ताना आंदोलन भगत आंदोलन 1914, तेभागा आंदोलन उन्नीस सौ छियालीस से सैंतालीस, रंपा विद्रोह अठारह सौ उन्यासी से अस्सी, जयंतिया विद्रोह अठारह सौ साठ से तिरसठ, अहोम विद्रोह अठारह सौ अट्ठाईस। फिर आता है कोल विद्रोह। कोल विद्रोह जो है वह 1831 से 1832, कूका विद्रोह 1840 से बहत्तर, कुकी विद्रोह अठारह उन्नीस सौ सत्रह से उन्नीस सौ उन्नीस, कोली विद्रोह सत्रह सौ चौरासी से पचासी, चुआर विद्रोह सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी में हुआ था।
फिर आता है आपका इसमें और भी सुमेलित करने को दिए गए हैं। कूका विद्रोह पंजाब से, कोली विद्रोह महाराष्ट्र से, चुआर विद्रोह पश्चिम बंगाल से, कुकी विद्रोह त्रिपुरा से, अहोम गोमधर कुंवर के नेतृत्व में और ताना भगत जो हुआ था जतारा भगत के नेतृत्व में हुआ था। अब आता है नेक्स्ट, एका आंदोलन का प्रारंभ किया गया था। यह उत्तर प्रदेश के हरदोई, बाराबंकी, बहराइच, सीतापुर आदि स्थानों किसानों के द्वारा एका आंदोलन का प्रारंभ हुआ था। अंग्रेजों के विरुद्ध भीलों द्वारा क्रांति प्रारंभ की गई थी मध्य प्रदेश एवं महाराष्ट्र में। ताना भगत आंदोलन में जत राव राव ने प्रारंभ किया था वर्ष 1914 में। भूमिज विद्रोह के नेता कौन थे? गंगा नारायण। तेभागा आंदोलन 1946 में बंगाल में आरंभ किया गया था किसान सभा के नेतृत्व में। अब आता है महात्मा गांधी एवं उनके विचारों से प्रभावित होने वाला प्रथम आदिवासी नेता कौन थे? जोडा नांग, ये प्रथम आदिवासी नेता थे। यहाँ पर ये टॉपिक फिनिश करते हैं। यह हमारी श्रृंखला का पार्ट फर्स्ट होगा। नेक्स्ट पार्ट में आगे के टॉपिक को कवर किया जाएगा। और भी इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे कि काफ़ी सारे लोगों को इसका लाभ मिल सके। धन्यवाद।